अब सुनो, addition and multiplication पढ़ने के बाद, एक लोटी आखरी चीज जो probability के अंदर बची है, वो है base theorem, probability concept wise बहुत थोटा जोटर है, क्योंकि इसके अंदर चारी चीज़े पढ़नी होती है, classical definition, set theory, addition, multiplication and base theorem, बस, इसके अला probability में कुछ नहीं है, लेकिन इसके अंदर question एक से एक बन जात combination में अलड़ी पढ़ चुके होते हैं, तो इसलिए, तो इसलिए आप हम आखरी चीज़ पढ़ने आ रहे है, base theorem, base theorem पर बहुत ज़्यादा धिहना है, base theorem है बहुत आसान सी, जैसे मैं समझाऊंगा, आप वैसे समझेंगे, तो अगले एक मिनट में ही, आप base theorem में expert हो सुनिये धिहान से, base theorem, base theorem, देखिए, अभी दो मिनट कलम अलम नीचे रखके सुन लीजिए, क्योंकि एक बार इसकी थेओरी क्लियर हो गई तो बात बन जाएगे, अब तक हम लोग क्या करते चले आए हैं, अब तक हम को कोई ना कोई एक्सपेरिमेंटल सेटप दे रखा थ कि बायी यह बॉक्स है, इसमें बॉल पड़ी है, यह डाइस वेकी जा रही है, यह घोड़े दोड रहे हैं, अब तक हम क्या करते थे पहले जरा उसको एक बार सुन ले, अब तक हमको एक एक्सपेरिमेंटल सेटप दे रखा था, और उस एक्सपेरिमेंटल सेटप से अग्या उसके साथ असोसियेटे टेड किसी इवंट की प्रबिल्टी हम लोग निकाल लिया गर्टे थे यही हम लोग कर दे चले आएँ । अगर वहां इवंट एक से जादा तरीकों से हो सकता होगा, अगर वह event एक से ज़्यादा तरीकों से हो सकता होगा तो हम बोलते थे उस event की होने की probability होगी event का होना by way 1 plus event का होना by way 2 plus event का होना by way 3 जैसे एक छोटा सा शुरुवाती question आपने किया था कि एक पर्स के अंदर 10 सिख्ये हैं पांच नॉर्मल सिख्ये, नॉर्मल कोई एंजी, तीन डबली हेड़ेड हैं दो डबली तेल्ड हैं और सिंपल सा एक कोशन पूछा गया था कि अगर एक सिख्या निकाल के उच्छाला जाए तो क्या probability है कि उस पर हैड आ जाए तो अपनने इसको अराम से इस परकार से सॉल्व किया था कि भईया हेड दो तरीकेये से आसकता है यह तो नॉर्मल कोई हाथ लगे और हैड आ जाए यह डबली हेड़ेड हाथ लगे और हैड आजाए तो यहांनि यह हैड अने का event दो तरीके सो सक्ता था normal coin निकल के head आ जाए double head निकल के head आ जाए ये अभी तक हमने probability में यही किया यही सीखा एक experimental setup के साथ जुड़े हुए किसी event की probability निकाली और अगर वह event दो-तीन तरीकों से हो सकता है अगर वह event वे 1 से हो सकता है वे 2 से हो सकता है वे 3 से हो सकता है तो हम लोग बोलते थे कि उस event के होने की probability हो गई probability of event by way 1 plus probability of event by way 2 plus probability of event by way 3 यह हो जाती थे हमारी probability यह अब तक हम करते चले आएं हैं यह अब तक हमने किया है अब base theorem कैसे different है आप सुने ध्यान से base theorem में आपको दिया जाएगा एक event और कहा जाएगा यह event हो चुका है और वो जो event होगा वो एक से ज़्यादा तरीकों से हो सकता होगा और आप से पूछा जाएगा कि अगर यह event हुआ है तो क्या संभावना है कि यह way 1 से हुआ हो या क्या संभावना है कि यह way 2 से हुआ हो यह क्या संभावना है कि यह वे 3 से हुआ हो बेज थिवरम में event की probability नहीं निकालनी बलकि आपको कहा जाएगा कि यह event है जो हो चुका है there is an event which has already happened and that particular event can happen in a number of ways and you will be asked what is the probability that the event happened by way 1 or the event happened by way 2 यह है बेज थिवरम में event की probability नहीं निकालिया थी एक event होगा वो हो चुका होगा और वो event काई तरीकों से हो सकता होगा तो आप से पूछा जाएगा कि यदि यह event हो चुका है तो क्या संभावना है कि यह पहले तरीके से हुआ हो यह क्या संभावना है कि यह दूसरे तरीके से हुआ हो and so on यह अंतर है अब तक जो पढ़ा और अब जो पढ़ने जा रहे है आखरी concept है ठोटा सा है और मैं जैसे बताऊँगा जीवन में कभी इसका सवाल गलत हो गई नहीं अब सोनो ध्यान से जैसे यहीं पर इसी को लेते हैं अगर मैं आपसे पूछूँँँ एक सिक्का निकालके उचाला और वो हैड आ गया एक सिक्का निकालके उचाला और वो हैड आ गया तो क्या संभावना है कि निकलावा सिक्का नॉर्मल कोई हो यह क्या संभावना है कि निकलावा सिक्का डबली है डिट हो बेस थ्योरम में यह पूछा जाएगा एक बार फिर दोहरा जेता हूं बेस थ्योरम में इवेंट की प्रबबिल्टी नहीं पूछिया बल्कि एक इवेंट होगा जो की अलरी अकर करचुगा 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 होगा that it has occurred by way three. जैसे इसी question के अंदर सिक्का निकाल के उच्छालते हैं और वो हेड आता है. तो क्या संभावना है कि नॉर्मल सिक्का निकला हो? क्या संभावना है कि डबली हेड़े निकला हो? ये सवाल है. ये हो गया अब तक की probability और बेस थ्रम में अंतर. एक लवता सवाल कैसे करना है? करना कुछ नहीं है. मैं आपको बताता हूँ. जो इवेंट आपको कहा जाए हो चुका है. आप उसी की probability लिख दो. अब सुनो ध्यान से. इसी सवाल को लेते हैं. मानला आप से पूछा जाए कि सिक्का निकाल के उछालने पर हैड आता है. तो क्या सम्मावना है? कि डबली हेड़ निकला हो. कुछन पूछ रहा है कि सिक्का निकाल के उछालने पर हैड आता है. तो टोटल फाइनल इवेंट क्या हुआ? वही, कंडिशनल प्रोबिल्टी. conditional probability पर चले जाएए total final event क्या हुआ? head का आना तो total case क्या होगा? head का आना अभी रुख जाएए जो final event दे रख्खा होना आप उसी की probability लिख दीजिए अब यहाँ पर final event क्या है? इस question में हमको पूछा जा रहा है यदी सिख्का निकालके उछालने पर head आता है तो क्या संभावना है कि वो सिख्का double-headed निकला हो? क्या संभावना है कि वो सिख्का double-headed निकला हो? यह पूछा जा रहा है चलो देखते हैं, सोनो ध्यान से final event क्या हुआ? head का आना तो आप तो हैड के आने की प्रवाबिल्टी लिखें हैड कैसे कैसे आसकता है नॉर्मल सिख्का निकले और हैड दिखा दे या डबली हैड निकले और हैड दिखा दे जो फाइनल इविंट हुआ वो आपका टोटल हो गया और उसी के अंदर आपका फेवरिवल पार्ट भी आ गया और उसी के अंदर आपका फेवरिवल पार्ट भी आ जाता है अहां आ गया फेवरिवल अपॉन टोटल चुकि फेवरिवल पार्ट क्या है डबली हैड़ेड से हैड का आना और total क्या है, head का आना, बस खतम, base term over, इतना ही करना है, जिस event की probability आपको दे रखियो, कि यह हो चुका है, आप उसी event की probability लिख दो, उसके अंदर आपका favorable वे भी दिख जाएगा, और total वे भी दिख जाएगा, और आपका answer आजाएगा, favorable upon total, फाइनल event क्या बोला, head आया, तो औ और favorable क्या हुआ, डबली headed से head का आना, यह हो गया, favorable, तो आंसर आजाएगा, favorable upon total, जो event आपको दे रखियो कि यह event हो चुका है, आप उसी event की पहले की तरह probability लिख दो, जैसे पहले लिखते थे, उसमें आपको favorable भी दिख जाएगा, और पूर आपका total हो जाएगा, और आपका अंसर हो जाएगा, favorable upon total, समझ में आया सब लोगों को, good, आओ कोशन करते हैं, बिल्कुल ध्यान से देखेंगे, इन सवालों को, जो मैं करने जा रहा हूं, yes, अब ध्यान से सुनना है, वापिस से सवाल करने के पहले, मैं एक बार फिर से, बेज थियोरम को दोह रहाएगा, बेज थियोरम में, एक event होगा, जो कई सारे तरीकों से हो सकता होगा, और आप से बोला जाएगा, कि अगर ये event हो चुका है, तो क्या संभावना है, कि वो way one से हुआ हो, इसके अंदर event के होने की probability नहीं निकालते है, event हो चुका है, तो उसके particular way से होने की probability निकालते है, और क अरते कैसे हैं, कि जो event हो चुका होता है, आप उसी की probability लिख बीचे है, जो event हो चुका है, आप उसी की probability लिख बीचे है, आईए, आप questions करें तो बिलकुल feel आए, बोड पर देखेंगे, question कहता है, an instrument consists of two unit, कोई instrument है और उस instrument में दो unit है, like this, दो unit है, ठीक है ना, each unit, यह unit A कह दीजे, unit B कह दीजे, each unit must function for the instrument to operate, दो इनों unit काम करने चीए, तब instrument काम करेगा, the reliability of first unit is 0.9, पहली unit काम करे, अच्छे reliability है, 0.9, second unit की reliability 0.8, second unit काम करे, 0.8, the instrument is tested and failed, final event क्या हुआ, कि जब instrument की testing हुई, वो fail हो गया, अब देखिए, क्या बोलता है, the probability that, only the first unit failed, and second unit is sound, अगर instrument को test करने पर, instrument fail हो गया, तो क्या संभावना है, कि कि और पहली unit fail हुई हो, दूसरी unit काम कर रही हो, final event क्या हुआ, final event हुआ, instrument fail कर गया, तब सोचो, instrument कैसे कैसे fail कर सकता है, या तो A fail कर जाए, B काम करता रहे, या A काम करता रहे, B fail कर जाए, या A और B दोनों fail कर जाए, केवल तीन ही तरीके से, instrument fail कर सकता है, या तो A fail करे, B काम करता रहे, या A काम करता रहे, B fail कर जाए, या A और B दोनों fail कर जाए, तो यह हो गया, total case, instrument के fail होने का, total probability, किस चीज की probability पूची गई है, only the first unit failed, and second unit is sound, तो यह हो गया आपका favorable, upon total, आए केलकुलेशन करें, यहा बोला गया है, यदि instrument fail कर गया है, तो क्या संभावना है, कि पहली unit fail की हो, दूसरी unit काम कर रहे है, तो इस instrument fail करने के total case, नीचे आएंगे, और favorable case उपर आजाएगा, A-B, 0.1 into 0.8, प्लस A काम करता रहे, into 0.2, दोनों ही fail कर जाए, यह हो गया total case, instrument fail होने का, तो हमको निकालनी है probability, first unit fail and second unit sound, given that instrument fail, यह कितना हो जाएगा, favorable, यह favorable case है, upon total, total case क्या है, total case instrument का fail होना, कैसे कैसे fail होगा, A-Fail हो जाएगा, B-Kाम करता रहे, A-Kाम करता रहे, B-Fail हो जाएगा, यह A-A और B-Dोनों फेल हो जाएगा, यह हो गया, हाँ, टेंशन नहीं कली हो जाएगा, आइए, आइए, यहाँ पर और कोशन लेए, यह देखिए तरह तरह की question base theorem पर base आते है formula की ज़रत नहीं है आपको कि double base या extended base है नहीं सले बस में क्या बोलता है on a Saturday night 20% of all drivers in USA are under the influence of alcohol 20% drivers under the influence of alcohol होते हैं पी रख्षी होती है the probability that a driver under the influence of alcohol will have an accident is 0.001 अगर अल्कोहलिक है तो अग्सिदेंट होने की प्रोबिल्टी 0.001 है है ना अल्कोहलिक होने की प्रोबिल्टी 0.2 है and probability of accident given that वो अल्कोहलिक है 0.001 है तो प्रोबिल्टी नौन अल्कोहलिक होने की 0.8 हो गई आगे गिवन है the probability that a sober driver यानि नौन अल्कोहलिक will have an accident probability of accident given non-alkोहलिक is 0.001 यह हमको information given है जो भी information given हो उसको mathematics form में लिखे आगे बोलता है if a car on a Saturday night smashed into a tree यानि final event क्या हुआ accident हुआ तो सोचो कैसे कैसे accident हो सकता है accident दो तरीके सो सकता है अल्कोहलिक हो और एक्सिदेंट कर दे या नौन अल्कोहलिक हो और फिर भी एक्सिदेंट कर दे the probability that the driver was under the influence of alcohol अगर एक्सिदेंट हुआ तो क्या संभावना है कि driver under the influence of alcohol ओ आगे आंसर फेवरेबल अल्कोहलिक होते हुए एक्सिदेंट का होना अपान टोटल एक्सिदेंट का होना यास यह आंसर है फेवर पान टोटल जो event आपको दे रख़ा है यह event हो चुका है जैसे यह एक्सिदेंट हुआ तो आप उस एक्सिदेंट होने की probability लिख लो वो आपका टोटल बन जाएगा जो denominator में आएगा और फेवरेबल केस आगे आपको दिख जाएगा यहाँ पूछा गया है यदि एक्सिदेंट हुआ तो क्या संभावना है कि ड्राइवर ने पी रख की हो तो probability क्या होगी पी एवे ड्राइवर का एक्सिदेंट होना डिवाइड़ बाई टोटाल एक्सिदेंट होना बहुत आसान है जैसे मैं आपको पढ़ाया तो आप करें पहले की तरह फाइनल इवेंट की probability लिखे वो आपका टोटल हो जाएगा उसमें आपका फेवरेबल दिख जाएगा फेवरेबल अपन टोटल आपका अंसार आजाएगा कॉपी करिए आप देखिजान से बेस ठेरम पर आपन काफी सारे सवाल लगाएंगे और बेस ठेरम भी एडिशन और मल्टिप्लिकेशन की तरह ही है इसमें का सवाल तरह तरह के प्रपंची होते है कंसेप्ट तो सिंपल ही होता है आईए इस सवाल को देखे बहुत अक्षा कोशन है आएटी में आएवा कोशन कोशन क्या कहता है देर आर फोर बाल्स इन बैग नहीं है कि उनका रंग क्या है ध्यान से सुनिये का question को ध्यान से back के अंदर चार balls है ऐसे back band है चार ball है अंदर लेकिन हमको यह नहीं पता कि उनका रंग क्या है आगे बोलता है one ball is drawn and found to be white क्या हुआ final event एक ball निकाली गई और वो white निकली अब आप सोचो जो final event हुआ उसी की probability लिखनी होती है तो probability one ball drawn is white अब मेरी बात सुनना है ध्यान यहां पर लगाना है डिमाँ मेरे हात में एक बाईग है जिसमें चार अलग अलग रंकी बॉले है एक ball सफेद निकली मैं निकाली एक ball उपल सफेद निकली सोचो क्या हो सकता है यह तो इस bag में exactly एकई बाल सफेद हो यह exactly दो बाल सफेद हो यह एक्जेक्टली तीन बॉल सफेद हो, यह चार की चारो बॉल सफेद हो, बैग में से अगर एक बाचा इसमें लिखा गया है, नीचे पढ़ना है कोशन में, कि एजियूम आल नंबर आफ वाइड बॉल इन बैग तू बी इक्विली लाइकली, अब आप सोचिए क्या क्या ह हो सकता है, यानि बायग हाइज, वन वाइट बॉल, इसकी प्रोबिल्टी वही लेनी है, जो बायग हाइज, टू वाइट बॉल, इसकी प्रोबिल्टी वही लेनी है, बायग हाइज, थ्री वाइड बॉल, इसकी प्रोबिल्टी वही लेनी है, बायग हाइज, फोर वाइड बॉल निकली है तो चार ही केस बनेंगे यह तो exactly एक वाइड बॉल हो यह exactly दो वाइड बॉल हो यह exactly तीन वाइड बॉल हो यह exactly चार वाइड बॉल हो तो हर एक के होने की probability हम one by four लेंगे अब हमको इसकी probability लिखनी है यह हमारा final event हुआ क्या हुआ final event की one ball drawn एक बॉल निकाली गई और वो वाइड निकली clear है एक बॉल निकाली गई और वो वाइड निकली सोचो एक बॉल निकाली गई वो वाइड कैसे कैसे आ सकती है मैं बताता हूँ चार तरीके से आ सकती है की बायग है is one white ball into probability वाइड निकलाए या या बायग है is two white ball into white निकलाए प्लस probability बायग है is three white ball into white निकलाए या बायग है is four white ball into white निकलाए white ball निकलने की क्रिया चार तरीके से हो सकती है बायग में एक ही white और white निकलाए या बायग में दो white और white निकलाए या बायग में तीन white और white निकलाए या बायग में चारो ball white और white निकलाए आईए लिखें बायग में एक ही white ball हो into white ball निकले प्लस बायग में दो white ball हो into white ball निकल यह प्रोबिलटी टू भाइफ ओर या बाइग में तिन वाइड बाल हो इंटू वाइड बाल निकले, या बाइग में चार वाइड बाल हो इंटू वाइड बाल निकले यह हो गया final event, क्या पूछा गया है, कि one ball is drawn found to be white, find the chance that all balls are white सम्मावना है कि सारी बॉल ऑाइट हो फेवरेबल अपन टोटल यृइवाइट बॉल का निकलना टोटल है और चारो बॉल ऑाइट हो तो उब बॉल का निकलना फेवरेबल है अंसर आs रागया तो धीरे तेरे सीखें अब सोने देड़ें leftover आप सोने देहां से और कोश्चंस को देखिए, प्रहां देखिए कोश्चं को, है ना? Yes, कोश्चं क्या कहता है? A letter is known to have come either from London or Clifton. बड़े बड़े लोग हैं, और पुराना समय की बात है, अलचकल तो सब हो नहीं कर लेते हैं, London या Clifton, C-L-I-F-T-O-N. या तो letter लंडन से आया है, Clifton से आया है, लेकिन letter के उपर सब कुछ मिट गया है, इतनी दूर से आया है, कि केवल O-N ही visible है, बस O-N दिख रहा है. बोलता है, क्या chance है कि letter लंडन से आया हो, आओ देखते हैं, केवल O-N visible है, यानि दो consecutive letters O-N है, दो consecutive letters क्या है, O-N है, देखो जान से, probability, two consecutive letters R-O-N, देखो, अगर लंडन से आया है, तो लंडन से दो consecutive letters चुनने के टोटल तरीके, एक, दो, तीन, चार, पांच, और उनके O-N होने की case दो, क्लिफ्टन से, दो consecutive letter चुनने के तरीके, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, और उनका O-N होने की probability, वन, अब लंडन से आया हो, तो बड़ा आंसर आ गया, फेवरेबल अपॉन टोटल, तकी फाइनल इवन्ट यही हुआ, कि दो letters O-N दिखाई पड़ रहे हैं, तो लंडन में दो consecutive letter O-N होने की probability, 2 by 5, पर क्लिफ्टन में दो consecutive letter O-N होने की probability, 1 by 6, तो टोटल यह आ गई, और फेवरेबल आ गई, लंडन से आया हो, कॉपी कर लीजिए, क्ल, क्या कदाओं मैं तुमको, ब्रहमान्डिक शक्तियां तुमारे साथ आ चुकी हैं, आइए, बीए 5 की बात करें, यह देखिए, एक और वैसा ही सवाल, जैसा कि बॉल वाला था, एक और वैसा ही सवाल, क्या कहता है सवाल, आइए, समझें, सुनें, अपर्स कंटें एन कोईंस ओफ अन्नोन वैलू, एन सिक्के हैं, अन्नोन वैलू, पर्स हैं, और इस पर्स में, एन कोईंस हैं, बिलकुल ध्यान से सुनना, एन कोईंस हैं, a coin is drawn at random and found to be a rupee एक सिक्का निकाला जाता है और वो रुपया निकलता है अब जड़ा बताओ क्या क्या हो सकता है या तो पर्स के अंदर पर्स है ज़ ओनली एक ही रुपय का सिक्का हो या पर्स है ज़ ओनली दो ही एक एक रुपय के सिक्के हो करते करते पर्स में सारे ही सिक्के एक एक रुपय क्यों आगे यहाँ पर फिर वही चीज बोली गई है assume all number of rupee coins in bag to be equally likely तो एक एक रुपय का हर एक की probability किती है गी one by n one by n क्यों हो जाएगी total n cases बन रहे हैं एक रुपय का एक ही शिक्क्हों तो पर्स के अंदर N सिक्के हैं अब तो मेरे कहाण से आपका खूपड़ी भी चल रही होकि पर्स के अंदर N सिक्क्हों हैं एक शिक्का निकाला जाता है और रुपया निकलता है तो सुचो पर्स के बारे में क्या कह सकते हैं एक रुपए का एक ही सिख्खा हो एक रुपए के दो सिख्खे हो एक रुपए के तीन सिख्खे हो यह एक रुपए के एन सिख्खे हो तो कुल मिला के पर्स के अंदर सिख्खों के कितने केस बने N cases बन गए क्या तो एक रुपय का एक ही सिक्का एक रुपय का दो सिक्का एक रुपय का तीन सिक्का एक रुपय का एन सिक्का तो टोटल हर एक की probability हम कित्ती माल लेंगे 1 by 1 अब क्या गिवन है गिवन है one coin drawn is rupee एक सिक्का निकाला गया वो रुपया निकला कैसे कैसे निकल सकता है पर्स में only एक ही क्वायन हो into रुपी निकला है या पर्स में केवल दो ही क्वायन हो एक रुपय के into रुपी निकला है या करते करते पर्स के अंदर सारे के सारे N सिक्क्र रुपय के हो इन्टू रुपया निकालाए एक ही रुपय का एक सिख्का हो इन्टू रुपया निकालाए प्लस एक एक रुपय के दो सिख्के हो इन्टू रुपया निकालाए प्लस एक एक रुपय के तीन सिख्के हो इन्टू रुपया निकालाए करते करते, सारे सरी एक एक रुपय के हो, इन टू रुपया निकाला है, फिरेबल केस क्या है? फिरेबल केस कहता है, What is the chance, that it is only Capable in the bike, तो फिरेबल केस क्या है? एक रुपय का एक ही सिखेदा हो, फिरेबल अपान टॉटल, अगर पर्स के अंदर टोटल N सिख्के हैं तो हो सकता एक रुपए का एक ही सिख्का हो या एक रुपए के दो सिख्के हो या एक रुपए के तीन सिख्के हो या एक रुपए के सारे सिख्के हो तो ये टोटल N केसे बनते हैं इन में फेवरिवल केस कौन सा है कि पर्स में एक रुपय का एक ही सिखता हो तो फेवरेबल अपान टोटल बिलकुल बॉल जैसा कोशन है वहाँ पर बॉल चार थी यहाँ पर बॉल एन है कॉपी करिए बहुत इंटलियंट जब आप लोग क्लास करने आते हैं तो पूरे अर्थ की अवरेज इंटलियंस गिर जाती है गिर जाती है ना सारे बच्चे इस क्लास में आ गए तो बच्चे वे अर्थ की अवरेज इंटलियंस गिर गई ना यह कर लिया अपनने तो पांच सवाल आपनने कर लिये छटे सवाल पर आजाईए बहुत अच्छा कोश्चन. बिल्कुल ध्यान देना है. बड़ा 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 करेंगे, ज़्यादा कोश्चन नहीं है, लेकिन इलस्ट्रेशन के बिना काम बनता नहीं है. कोश्चन कहता है, A and B are two inaccurate mathematicians. अर्थमेटेशन. A and B थो थोड़े inaccurate arithmeticians है. कभी-कभी सवाल सही करते हैं, और कभी-कभी गलत कर देते हैं, इसलिए inaccurate arithmeticians. whose chance of solving a question correctly, is 1 by 8. A सही solve करें, इसकी probability 1 by 8 है, और B सही solve करें, इसकी probability 1 by 12 है. आगे बोलता है, they solve a problem and obtain the same result. दोनों ने problem solve की, और same result मिला. यहाँ पर एक गजब की information दे रखिए है. अब सुनो मेरी बात को. मैथ में कैसे कैसे same result मिल सकता है. या तो दोनों सही करें, या दोनों गलत करें और एक ही गलती करें. अगर मैथ में दो लोग एक ही गलती करें calculation में, तो answer same आएगा. इसके अंदर एक probability given है, same mistake करने की. बोला जा रहा है, if it is thousand to one against making their same mistake, तो दोनों की same mistake करने की probability, one upon one thousand one. फाइनल इवेंट क्या हुआ? फाइनल इवेंट हुआ, दोनों का same result आया. सोचो, दोनों का same result कैसे कैसे आ सकता है? या तो, दोनों के दोनों ने correctly solve किया हो, या both solved wrong and made same mistake. देखो, ध्यान रखना, दोनों के गलत करने से answer same नहीं आएगा. क्योंकि हो सकता है, दो लोग गलत करें, और एक cancer 2 आजाए, एक cancer 3 आजाए. दोनों गलत करें और एक ही गलती करें. अब देखिए, दोनों सही करने की probability, 1 by 8 into 1 by 12. दोनों गलत करें. पहला भी गलत करें, दूसरा भी गलत करें, into दोनों एक ही गलती करें. यह लिज़े, यह हो गई, same result आने की probability. तो finally पूछ रहा है, find the chance, that the result is correct. तो favorable upon total. अगर दोनों का same answer आया है, तो क्या संभावना है, कि उत्तर सही हो. तो favorable upon total. क्योंकि सेम उत्तर आने के दो ही case होंगे. यह तो दोनों सही करें, यह दोनों गलत करें, और एक ही गलती करें. कॉफी करिए. चलिए. नेक्स कोश्चन की बात करते हैं. बीए फाई, बीए शिक्स, बीए सेवन. यह लेजिए. चाय कॉफी का कॉश्चन, चाय कॉफी की बात, करनी पड़ रही है. हाँ, अब सुन अलिहान से. यह बेश्चन का कॉश्चन नहीं है. इस है जेनरल कॉश्चन है. छे में से तीन लोग present है बाई छे लोग थे उनमें पाँच लोग coffee पीते है coffee 1, coffee 2, coffee 3, coffee 4, coffee 5 और एक आदमी चाय पीता है छे में से तीन present है The probability that one of them drinks tea तो छे में से कोई भी तीन present हो सकते थे चाय वाला आया हो चाय वाले को present कर वालो और पाँच कॉफी वालों में से दो को प्रेजंट करा लो मिल गया आंसर अरे बेस्थरम का कॉशन नहीं है गल्ती से बीच में आ गया तो इन फिर भी कॉशन ठीक है कॉशन कहता है पाँच लोग कॉफी पीते हैं एक चाय पीता है आघ से जए आए आएएँगे ते क्या संभावना यह जान झाएँबूव्या संभावना तो टोटल नहीं मैं जाएँछाु में से कोई भी सिय्टा था ते चाय वाला था चाय वालो मैं से और जह कॉम्जिए दपाँछ भीते है感覺 यह देखो, यह प्रबबिल्टी पढ़ने का फायदा है, कि अवम ऐसे भारी सवालों को भी चुटकुला कहके संबोधित करते हैं, यह लिए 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 यह लिए भी इस ठेरम, आएए देखें इसको, पाल्स गार्डनर, एक आदमी है पाल, उसने एक गार्डनर है, पाल्स गार्डनर is not dependable, भरोसे मंद नहीं है, और पानी डालना भूल जाए, इसकी प्राडनर पाल रखा है, वो बिलकुल भरोसे मंद नहीं है, वो रोस बुश को वाटर करे, इसकी प्राड़िटी वन भाई थ्री, और पानी डालना भूल जाए, इसकी प्राड़िटी टू भाई थ्री, आगे बोलता है, दा रोस बुश इस इन अ क्वेश्चनेवल कंडिशन, वो रोस बुश भी सडी रहा है, अकर पानी दिया जाए, the probability of withering is half, withering मतलब फूल खिलना, probability of withering, given that watered, half है, if not watered, withering जड़ जाना, जड़ जाना, जड़ जाना, probability of withering, given that not watered, is three by four, अगर पानी डाला गया, withering मतलब जड़ना, जड़ना, अगर पानी डाला गया, जड़ने की probability half, पानी नहीं डाला गया, जड़ने की probability three by four, पाल बहर चला गया, और जब लवटा, तो देखा कि लोज बुश विदर हो चुका है, जड़ चुका है, कितनी गुस्षा लगे होगी पाल को, सोचो, कीसे कैसे रोज बुश विदर हो सकता है, probability of withering, सोचो, कैसे कैसे विदर हो सकता है, पानी डालें फिर भी विदर हो जाए या पानी ना डालें फिर भी विदर हो जाए भाई दो ही तरीके हैं इसके इंदर पानी डालें और फिर भी जड़ जाए या पानी ना डालें फिर भी जड़ जाए पानी डालें और फिर भी जड़ जाए या पानी ना डालें और फिर भी जड़ जाएं. What is the probability that the gardener did not water the rose bush? क्या संभावना है कि पानी नहीं डाला है? तो पानी ना डालने टूबाई की. फेवरेबल अपॉन टोटल. उसके जड़ने की टोटल प्रोबिल्टी और फेवरेबल केज में जड़ने की प्रोबिल्टी. तो फेवरेबल अपॉन्ट टोटल. कॉपी कर लीजे. और सावाल देखें. बिल्कुल धान देंगे सावालों पर. जो एक पाल्स गाड़नार बिया नाइन. यस. वाँ. गर्जब का कुश्चन. इतना बड़ा कुश्चन है. परते परते ही शाम हो जाए. Mr. DuPont is a professional wine tester. तो Mr. DuPont जो है professional wine tester है. वाइन को टेस्ट करके बताते हैं. कहां की वाइन है. When given a French wine. He will identify it with probability 0.9. तो French को French बोलने की probability 0.9 है. Given French, says French. 0.9 करेक्लियस French wine. Will mistake it for Californian wine. Probability given French, उसको Californian बोल दे हैं 0.1. दोन वाइन का टेस्ट एक जैसे रहता होगा. यह ज़्या बार चखने की बाद समझ में नहीं हाता होगा. आगे बोलता है, When given a Californian wine, he will identify it with probability 0.8. Probability of Californian को Californian बोलने की probability 0.8. आगे बोलता है, और mistake, probability, फ्रेंच बोल दे हैं, Given Californian, 0.2. Suppose Mr. Dewpoint is given 10 unlabeled glasses, 3 with French. तो फ्रेंच को उठाएं, इसकी probability 3 by 10 हैं, तीन गिलासों में फ्रेंच वाइन हैं. And 7 with Californian, Californian wine उठाएं, इसकी probability 7 by 10 हैं. आगे बोलता है, He randomly picks a glass, एक गिलास उठाया, ट्राइज वाइन, एंड सेज फ्रेंच. Final event क्या हुआ, उन्होंने बोला, फ्रेंच. अब सुनना है, कैसे कैसे वो फ्रेंच बोल सकते हैं, दो ही तरीके से फ्रेंच बोल सकते हैं, फ्रेंच वाइन उठायें, और फ्रेंच को फ्रेंच बोलें, या कैलिफोर्नियन वाइन उठायें, और गल्ती से कैलिफोर्नियन को फ्रेंच बोलें, बस, यानि फ्रेंच वाइन उठें, इंटु फ्रेंच को फ्रेंच बोलें, यह कैलिफोर्णियन वाइन उठे इन्टु कैलिफोर्णियन को फ्रेंच भोल दे आगे बोलता है the probability that the wine it tastes is कैलिफोर्णियन उन्हेने गल्ती कर दी हो तो फेवरेबल अपान टोटल सिंपल कॉपी कर लीजे